Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम लोग सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर और ये है अपना Worksheet 7। और इसके पहले के जो क्वेश्चंस हैं उसका वीडियो लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहां से चेकआउट कर सकते हैं। तो ये क्वेश्चन फोर कहता है express the numbers appearing in the following statements in the form of k into ten to the power n, यानी कि हम लोगों को यहाँ पे स्टैंडर्ड फॉर्म में लेके जाना है। तो हम लोग ये जान चुके हैं कि स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होता है। ओके, ये जो फॉर्म है इसी को हम लोग कहते हैं स्टैंडर्ड फॉर्म कहते हैं। अब यहाँ पे जो के का है ना, के किसके किसके बीच रहेगा, ये भी क्राइटेरिया हमको दिया हुआ है। ये कहता है के इज ग्रेटर देन और इक्वल टू वन। ये जो होगा के का वैल्यू वो वन के इक्वल हो सकता है, वन से बड़ा होगा। बट यहाँ पे एक और कंडीशन देता है लेस देन टेन, टेन से छोटा होना चाहिए। तो आइए हम लोग यहाँ पे इसी क्राइटेरिया को फॉलो करते हुए हम लोग यहाँ पे, अ, नोट कर लेते हैं स्टैंडर्ड फॉर्म में। और ये फर्स्ट क्वेश्चन को मैं यहाँ पे नोट करता हूँ। तो ये मैंने क्वेश्चन यहाँ पे नोट कर लिया। देखिए ये दिया हुआ है हमको सन का डायमीटर। ओके, तो सन का डायमीटर हम लोग को यहाँ पे दे दिया गया है किलोमीटर में। तो आइए हम इसको यहाँ पे नोट करते हैं और इसको हमको लेके जाना है स्टैंडर्ड फॉर्म में। तो स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखने के लिए जितने भी डिजिट्स हैं सभी डिजिट्स को हमको नोट करना है और ज़ीरो को हमको नोट करने की आवश्यकता नहीं है। अगर ज़ीरो है ना हमारा नंबर के लास्ट में आता है या फिर नंबर के पहले आता है तो उस कंडीशन में हम ज़ीरो को है ना छोड़ देते हैं, नेगलेक्ट कर देते हैं। और यहाँ पे ये जो हमारा नॉन ज़ीरो डिजिट है इसको हमने नोट कर लिया है। अब यहाँ पे हम मल्टीपल में लिखेंगे टेन का पावर। अब टेन का पावर कितना होगा, तो आप देखिए यहाँ पे अपना डेसिमल पॉइंट कहाँ पर है। तो जब डेसिमल पॉइंट ना दिखे तो आपका डेसिमल पॉइंट सबसे लास्ट में हुआ करता है। तो अब आप क्या करेंगे ना, डेसिमल पॉइंट को यहाँ से शिफ्ट करेंगे इस प्लेस पे, यानी कि पहले डिजिट के जस्ट राइट साइड। तो आपको यहाँ पे डेसिमल पॉइंट शिफ्ट करना है, ये आप समझ रहे हैं। ओके, तो डेसिमल पॉइंट को कितने डिजिट आप शिफ्ट करेंगे, one two three four five six, six digit से शिफ्ट करेंगे तो आपका यहाँ पे पावर होगा सिक्स। अब ये प्रश्न है कि प्लस होगा कि माइनस होगा, तो भी बताते हैं। इसके पहले आप यहाँ पे एक डेसिमल दे दीजिए, आप डेसिमल दे दिए। ओके, अब देखिए आपका ये पावर माइनस होगा कि प्लस। तो हम लोग ना पिछले वीडियो में देख चुके हैं कि जब भी हम लोग डेसिमल पॉइंट को, अ, लेफ्ट साइड शिफ्ट करते हैं, अ, जब भी हम लोग डेसिमल पॉइंट को लेफ्ट शिफ्ट करते हैं, किधर शिफ्ट करते हैं, लेफ्ट शिफ्ट करते हैं, तो हमारा पावर जो हुआ करता है वो हमारा पॉजिटिव हुआ करता है। तो यहाँ पे हमारा जो सिक्स है वो हमारा क्या होगा ना, प्लस सिक्स होगा। तो प्लस को तो हम लिखेंगे नहीं, तो हम लोग केवल सिक्स लिख दिए। और यहाँ पे आप इसका यूनिट भी देख रहे हैं, यूनिट क्या है ना, किलोमीटर। तो आप यहाँ पे किलोमीटर पुट कर दीजिए और ये आपका आंसर हो जाता है। ये हमारा जो फॉर्मेट आ गया है, यानी कि के into ten to the power N. आप देखिए एन आपका क्या है यहाँ पर, के आपका क्या है, ये देखिए के आपका है के का जो वैल्यू है ये आपका ये रहा, ओके, यानी कि one point one point three eight four. तो ये तो आपका के जो है सो वन से बड़ा है, ये क्या है ना आपका वन से बड़ा है, ठीक है, और आपका टेन से छोटा है। तो ये क्राइटेरिया आपका फॉलो हो गया है, आप देख सकते हैं, ठीक है। ध्यान ये रखना है कि के का जो वैल्यू होगा वो आपका डेसिमल में हो सकता है, डेसिमल में भी हो सकता है के का वैल्यू। ओके, अब हम समझ गए हैं और अगला क्वेश्चन को हम यहाँ पे सॉल्व करेंगे। तो ये मैंने यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन को नोट कर लिया है, इसको हम सॉल्व करेंगे। देखिए यहाँ पे हम लोगों से कहा गया है distance of the sun from the earth, ये हमारा वैल्यू दिया हुआ है और ये कितना है तो आप यहाँ पे काउंट कर सकते हैं। ये अगर आप काउंट करेंगे तो आपको मिलेगा 150 मिलियन, ठीक है, 150 मिलियन है। अगर आप इसको इंडियन सिस्टम में काउंट करना चाहते हैं तो इंडियन सिस्टम में अगर काउंट करेंगे तो ये आपका हो जाता है फिफ्टीन करोड़, कितना, फिफ्टीन करोड़। और यहाँ पे इसका यूनिट क्या दिया हुआ है, किलोमीटर, तो 150 मिलियन किलोमीटर और ये भी हमारा किलोमीटर में। तो चलिए हम इसको अभी स्टैंडर्ड फॉर्म में नोट करेंगे, यानी कि k into ten to the power N के रूप में नोट करने वाले हैं। तो बहुत ही सिंपल वे में हम कर सकते हैं। तो हम लोग कैसे नोट करेंगे ये आप समझिएगा। ये हमारा जो है डिजिट उसको आप नोट कीजिए और यहाँ पे ये ध्यान रखना है कि जो हमारा ज़ीरो है उसको हमको नोट करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि जब भी आपका ज़ीरो लास्ट में हो या फिर फर्स्ट में हो तो आपको उसको नोट करने की आवश्यकता नहीं है। तो यहाँ पे ज़ीरो को छोड़ करके जो हमारे डिजिट्स हैं जैसे वन और फाइव उसको हमने यहाँ पे नोट कर लिया। अब हम यहाँ पे डेसिमल पुट करेंगे, तो डेसिमल हम कहाँ पे पुट करेंगे, जस्ट पहला डिजिट के जस्ट राइट साइड, ये आप ध्यान रखिएगा, पहला डिजिट के जस्ट राइट साइड हमको डेसिमल पुट करना है। डेसिमल पुट कर दिए और यहाँ पे हम क्या करेंगे ना, मल्टीप्लाइड बाय टेन। अब टेन का पावर हमको देना है, तो आप यहाँ पे गौर कीजिए कि आप डेसिमल को किधर शिफ्ट किए, लेफ्ट शिफ्ट किए कि राइट। तो यहाँ पे तो आपको डेसिमल नहीं दिख रहा है, जब डेसिमल नहीं दिख रहा है तो इसका मतलब हुआ कि डेसिमल आपका सबसे लास्ट में यहाँ पे छुपा हुआ है। ओके, तो अब यहाँ से आप काउंटिंग कीजिए, तो ये हो गया थ्री डिजिट्स, फिर थ्री डिजिट्स और ये टू डिजिट्स, तो टोटल आपके यहाँ पे हो जाते हैं एट डिजिट। हमने आने के आप यहाँ पे एट डिजिट शिफ्ट किए हैं डेसिमल पॉइंट को, तो आपका यहाँ पे पावर होगा एट। अब ये प्लस होगा कि माइनस होगा, तो आप देखिए आपने यहाँ पे लेफ्ट साइड शिफ्ट किया है, तो जब लेफ्ट शिफ्ट करते हैं तो पावर आपका प्लस होता है, तो यहाँ पे हमारा ten to the power eight होगा प्लस में, और इसका यूनिट यहाँ पे किलोमीटर है, तो किलोमीटर भी आप नोट कर दीजिए और ये आपका स्टैंडर्ड फॉर्म में आ चुका है।
ये देखिए हमारा जो फॉर्मेट होता है k into ten to the power n, और यहाँ पे के आपका क्या है, तो के का वैल्यू आप देख सकते हैं 1.5 है और 1.5 आपका जो है सो 1 से बड़ा है, 1 से ये बड़ा है और ये 10 से आपका छोटा है। ठीक है, तो ये कंडीशन को फुलफिल कर लिया। एन आपका एक इंटीजर है, तो देखिए 8 आपका क्या है ना, एक इंटीजर है। ओके, तो सिंपल वे में हमने कर लिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम यहाँ पे देखेंगे, क्वेश्चन नंबर थर्ड। तो हमारे पास जो क्वेश्चन नंबर थर्ड है ये है the speed of light is about 27,600 kilometre per second. Okay, अब इसको हमको स्टैंडर्ड फॉर्म में लेके जाना है, तो आइए हम लोग इसको लेके चलते हैं। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं इक्वल टू, ये हमारा है 27,600 किलोमीटर पर सेकेंड, राइट। देखिए हम इसको कैसे लिखते हैं, तो यहाँ पे पहला जो डिजिट है इसके बाद हम पॉइंट देंगे और यहाँ पे सेवन और सिक्स नोट करेंगे, और ये जो हमारा जीरो जीरो है इसको हम यहाँ पे नोट नहीं करेंगे, उसको हम नेगलेक्ट करेंगे, क्योंकि लास्ट में जो जीरो है उसको लिखने की कोई आवश्यकता नहीं है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, अब मल्टीपल में लिखेंगे टेन और टेन का पावर हमको लिखना है। तो टेन का पावर कितना, तो डेसिमल पॉइंट हमारा अभी यहाँ पर है, है ना, कहीं नहीं दिख रहा है, मतलब लास्ट में दिख रहा है। तो हमने कितने डिजिट शिफ्ट किया, फोर डिजिट शिफ्ट किया है डेसिमल पॉइंट को। तो फोर डिजिट शिफ्ट किया है तो इसका मतलब हम टेन का पावर यहाँ पे फोर देंगे, और इसका यूनिट क्या है, किलोमीटर पर सेकेंड। ओके, तो ये बहुत ही सिंपल है, आप बड़े आसानी से कर सकते हैं और ये हमारा आंसर हो जाता है। ठीक है, स्टैंडर्ड फॉर्म में आ चुका है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास यहाँ पे दिया हुआ है one angstrom unit. Okay, one angstrom unit, और इसका वैल्यू हमारे पास है वन अपॉन, आप देख सकते हैं टेन के पास कितने जीरोज हैं, तो यहाँ पे टोटल हमारे पास नाइन जीरोज हैं। तो नाइन जीरो जब भी रहता है तो हमारा क्या कहलाता है, बिलियन कहलाता है। क्या कहलाता है, बिलियन। तो यहाँ पे ये हमारा हो गया है टेन बिलियन। कितना हो गया हमारे पास, टेन बिलियन, और ये इसका यूनिट क्या है, मीटर है। तो यहाँ पे वन अपॉन टेन बिलियन है, वन अपॉन टेन बिलियन है। तो इसको हम स्टैंडर्ड फॉर्म में कैसे लेके चलेंगे, तो आइए इसको हम स्टैंडर्ड फॉर्म में लेके चलते हैं। तो देखिए हम लोग यहाँ पे क्या नोट करेंगे। ओके, हम यहाँ पे नोट कर सकते हैं वन अपॉन, ये टेन का पावर हम कितना नोट करेंगे, टेन का पावर यहाँ पे नोट कर देंगे। कितने जीरोज हैं वन पे, तो वन पे आपके यहाँ पे टोटल टेन जीरोज हैं, तो आप यहाँ पे टेन का पावर टेन नोट करेंगे, और ये आपका मीटर है, आप रहने दीजिए। अब आपके पास एक फॉर्मूला फॉर्मूला है, आपके पास पता होगा।
अब आपके पास एक फॉर्मूला है, आपको पता है कि हमारे पास जब भी कोई नंबर होता है one upon x to the power m, अगर हम इसको ऐसे लिखें नोमिनेटर में ले जा करके तो हमारा पावर माइनस हो जाता है। ठीक है, तो इसी फॉर्मूला का यहाँ पे हम उपयोग करने वाले हैं। अब देखिए ये हमारे पास क्या हो जाता है, यहाँ पे हमारे पास हो जाएगा वन तो अपने पास ही रहेगा, और ये हमारा जो है टेन का पावर आप देख रहे हैं टेन, इसको हम लेके जाएंगे नोमिनेटर में। तो जब नोमिनेटर में लेके जाएंगे तो टेन का पावर यहाँ पे माइनस में टेन हो जाएगा और यहाँ पे मीटर जो है अपना रह जाएगा। तो ये हमारा आ चुका है स्टैंडर्ड फॉर्म में। आप देख सकते हैं ये हमारा है k into ten to the power n के फॉर्मेट में, और यहाँ पर जो k है, k का वैल्यू कितना है, k का वैल्यू हमारा वन है, और हम ये जानते हैं कि k का वैल्यू जो है वो वन के इक्वल हो सकता है और टेन से छोटा हो सक होगा। तो यहाँ पे k का वैल्यू हमारा वन के इक्वल है, इसलिए ये क्राइटेरिया को फुलफिल कर लिया है, तो हमारा यहाँ पे आंसर आ चुका है। तो हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं ना, सिंपल सा यहाँ पे आंसर नोट कर देते हैं। So thanks for watching, have a glorious day ahead.